नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल यादव आपका maths मेंटर स्वागत करता हूं आपके आने वाली बोर्ड के एग्जाम के फुल सिलेबस के, जैसा कि मतलब कि आपकी बोर्ड के एग्जाम में जो टाइप के mcq पूछे जाएंगे उस टाइप के mcq की प्रैक्टिस सेशन में। दोस्तों वैसे तो मैंने आप लोगों की कमेंट पढ़ी, आप लोगों का ये है कि सर गुजराती में वापस, तो बेटा मैं आपको एश्योर करता हूं कि कहीं पे भी आपको लैंग्वेज बैरियर नहीं आएगी, ठीक है। और ये सेशन आपको मतलब एक प्रैक्टिस का बेहतरीन टूल बन के आएगा, ठीक है। बाकी जो कुछ भी live होगा वो तो गुजराती में ही लेंगे, so don't worry about that. और एकदम भरोसा करके जो क्वेश्चन की प्रैक्टिस यहाँ पे आपको करा रहा हूँ, बस आपको प्रैक्टिस करनी है। क्यों? Practice make man perfect. Start करते हैं आज का सेशन। फुल सिलेबस के 50 mcq वन शॉट हम करने जा रहे हैं। पहला mcq देखते हैं। पहला mcq क्या कह रहा है, तो आपको एक डोमेन देके रखा है 1 2 3, और इस डोमेन पे नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन के जो 1, 2 को कंटेन कर रहे हैं। आपकी एनसीईआरटी का ही mcq है, कंटिन्यूअस दो mcq ऐसे दिए हैं सेम एक्सरसाइज में। वैसे इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन तो मैंने आपको कई बार कराया होगा, आप प्रीवियस सेशन अटेंड कीजिए, उसके अंदर मैंने इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया है। अगर ये mcq आने वाला है, भरोसा रखना सेम वैल्यू के साथ आएगा। दो mcq है, उसकी ट्रिक भी बनाई है। अगर क्वेश्चन में आपको एक पेयर दिखे तो उसका आंसर 2 है, और अगर दो पेयर दिखे तो उसका आंसर 1 है। ये एकदम इस साल की टेक्निक आपको दे रहा हूं। आशा रखता हूं कि आपको बात समझ में आ गई होगी। एक बार जाइए फर्स्ट चैप्टर, उसका साथ से मिसलेनियस एक्सरसाइज, उसके पहले दो mcq की ही बात कर रहा हूं। जिस क्वेश्चन में एक पेयर देंगे उसका आंसर 2 आएगा, जिस क्वेश्चन में दो पेयर देंगे उसका आंसर 1 आएगा। मतलब एकदम अजूबा, <laughs> मतलब सही है। अगले क्वेश्चन की ओर जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ए और बी की बाइनरी जो है ना वो कुछ इस तरह से डिफाइन है। किस तरह से डिफाइन है? Three A plus four B minus two. तो ये बाइनरी ऑपरेशन के लिए इसमें से कौन सा ऑप्शन सुटेबल है? तो अगर आप देखते हो ए और बी की बाइनरी की भाई ए का 3 टाइम प्लस बी का 4 टाइम माइनस टू, तो आप वहीं से श्योर हो कि सर ये जो बाइनरी ऑपरेशन है ना वो कम्यूट नहीं है। अब आपको कुछ चीजें रिकॉल करनी है कि अगर बाइनरी ऑपरेशन कम्यूट नहीं होता है तो श्योर है कि एसोसिएट नहीं होगा, श्योर है कि आइडेंटिटी नहीं एग्जिस्ट करेगा, श्योर है कि इनवर्स नहीं मिलेगा। तो ये कम्यूट नहीं है, आपने बस क्वेश्चन पढ़ के पहचाना। तो आपका ये जो चार ऑप्शन दिए हैं उसमें से वेल सुटेबल कौन सा आंसर है, तो does not exist identity element. आपको बस ये याद रखना है कि अगर बाइनरी ऑपरेशन कम्यूट नहीं है तो आइडेंटिटी नहीं एग्जिस्ट करेगा, इनवर्स नहीं एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है? अगले mcq और बढ़ रहा है।
देखो यहाँ पे एक मैपिंग दे के रखी है क्यू से आर तक फंक्शन डिफाइंड है, दूसरी मैपिंग है क्यू से आर तक फंक्शन डिफाइंड है और आपको गोफ थ्री बाई टू पूछा है। तो आपको मालूम है कि ये थ्री बाई टू पहले एफ को लगेगा, तो f of three by two आप कैलकुलेट कर लो कितना आएगा, तो two into three by two minus one by two, two two cut, three minus one two by two, तो कितना आया वन। तो आपको क्या पूछा है, जी ऑफ वन, तो जी के अंदर एक्स के बदले वन रख दोगे तो आपको कितना मिल जाएगा बेटा थ्री, तो यही आपका करेक्ट आंसर है थ्री। बोर्ड में इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हम उसी लेवल की प्रैक्टिस कर रहे हैं। डन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे देखो कॉस भोलेनाथ होते हैं, जानते ही हो, माइनस को पी जाएंगे, तो cos minus pi by three आपके लिए कॉस पाई बाई थ्री है और पाई बाई थ्री तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पूरी दुनिया कट जाती है, तो कॉस इनवर्स कॉस कट जाएगा, तो क्या आंसर बचेगा पाई बाई थ्री, है ना आसान। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको पीएचडी करनी है इस tan thirteen pi by eight के लिए। अपने गांव में इसी को sixteen pi minus three pi by eight बोला जाता है। डन, और इसी को two pi minus three pi by eight भी बोल सकते हैं। परफेक्ट। अब टू पाई कहाँ पे आता है, तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे, माइनस का मतलब क्लॉकवाइज, तो कौन सा क्वाड्रेंट आया, आप बोलोगे sir fourth quadrant. Fourth quadrant में टेन ऑल एस टी सी के हिसाब से कैसा होता है, तो आप बोलोगे सर माइनस, पाई का रेफरेंस है तो फंक्शन चेंज नहीं होगा, तो इसी को आप समझ सकते हो कि सर ये minus tan three pi by eight है। अब आप क्वेश्चन पे आ जाओ, टेन इनवर्स, फिर ये जो है tan thirteen pi by eight वो आपका minus tan three pi by eight आया, आगे माइनस था तो माइनस माइनस प्लस, तो आप इसको tan three pi by eight समझ सकते हो। Again pi by eight means twenty two point five, triple means sixty seven point five, sixty seven point five कहाँ पे लाई करता है, आप बोलोगे सर फर्स्ट क्वाड्रेंट में, मैं बोलूंगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में दुनिया कट गई तो टेन इनवर्स टेन भी तो कट जाएंगे, तो क्या बचा आपके पास थ्री पाई बाई एट, तो क्या इसका आंसर होना चाहिए थ्री पाई बाई एट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं ये जो छः I T F है ना उसका डोमेन रेंज रिलेटेड जरूर से आपको पेपर में मिलेगा, ठीक है। इस पेपर में मतलब कि आज के सेशन में आपको साइन इनवर्स का डोमेन पूछा है, तो बच्चे बच्चे को मालूम होना चाहिए कि सर साइन इनवर्स का डोमेन मतलब क्लोज इंटरवल माइनस वन से वन, तो क्लोज इंटरवल माइनस वन से वन दिल तो दिल्ली है में है, तो आंसर क्या आएगा डी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको ये प्रॉपर्टी मालूम है कि ए रेस टू एन का डिटर्मिनेंट निकाल लो कि ए का डिटर्मिनेंट रेस टू एन कर लो, एक ही बात होती है। और अगर आप ये चीज जानते हो तो ये आपको ऐसा नहीं ऐसा दिया है, सही है। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपको कितना मिल गया है फाइव, क्योंकि फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव होता है। यहां से आप डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकाल लो, आपको हरगिज आता है अल्फा स्क्वायर माइनस फोर, वो इस क्वेश्चन में कितना बन रहा है आपका तो फाइव, तो अल्फा स्क्वायर कितना हो गया तो नाइन, तो अल्फा कितना हो गया प्लस और माइनस थ्री। तो आपका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी प्लस और माइनस थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। आपको इसके अंदर से करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है, तो जिस तरह से यहाँ पे ऑप्शन बने हैं उस हिसाब से आपको थियरी में बताया गया होगा।
कि जितने भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स होते हैं वो सब एक स्केलर मैट्रिक्स होते हैं, लेकिन सारे स्केलर मैट्रिक्स आइडेंटिटी नहीं होते। तो बस ये एक लाइन आपको याद रखनी है कि identity matrix is one type of scalar matrix. तो उस हिसाब से आप यहाँ पे ऑप्शन ए, पहला ही ऑप्शन एकदम आपके लिए करेक्ट बन रहा है कि each identity matrix is a scalar matrix. Done है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। ये तो अपने लिए मतलब एकदम <laughs> आपके लिए तो इनोवेशन है कि भाई कुछ मेथड सिखाई जाती है, कैसे सिखाई जाती है। तो मैट्रिक्स को determinant is equal to zero के साथ कंपेयर किया जाता है, जिसके प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट में से उसका नाम माइनस कर दिया जाता है, बाकी सबको एज इट इज रखा जाता है, सोल्व किया जाता है, कांस्टेंट टर्म को आई लगा दिया जाता है, कंपेयर किया जाता है, आंसर आ जाता है, ना कि मल्टीप्लिकेशन के अंदर जाके चीज़ें फॉर्म करके वहाँ कंपेयर, वहाँ से भी आंसर तो आता ही है, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग वो तरीका हो जाता है। यहाँ इसको सोल्व कर लेते हैं तो ये four minus A minus four A plus S square minus nine is equal to zero. Simplify कर लेते हैं तो S square minus five A minus five bonus में लगा I is equal to zero. अब बेटा इसको है ना, इसके साथ कंपेयर करो, S square S square minus five A minus K A, तो के आपको जरूर से फाइव मिल जाएगा, बाकी की टर्म्स तो सिमिलर है ही, तो इसका आंसर ऑप्शन सी। याद रखना, दिख जाएगा पेपर के अंदर मेथड, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो यहाँ पे एक मैट्रिक्स आपको डिफाइन करके रखा है, साथ में कुछ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कंपैरिजन की कहानी है कि ये matrix this one into this one है पक्का, और आपको पूछा है कि भाई अल्फा क्या होगा, तो अल्फा कहाँ पे आप देखते हो तो सर अल्फा जो है ना वो तो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम में लाई कर रहा है, ये आपका अल्फा है। मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में सेकेंड रो सेकेंड कॉलम का एलिमेंट कैसे जनरेट होता है, तो फर्स्ट मैट्रिक्स की सेकेंड रो और सेकेंड मैट्रिक्स की सेकेंड कॉलम के कोरिलेटेड एलिमेंट का मल्टीप्लिकेशन का सम। तो मतलब आपको ये चीज रखनी है और पीछे वाला मैट्रिक्स ए है तो उसकी ये चीज रखनी है। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट का मल्टीप्लिकेशन करना है तो जीरो इंटू माइनस वन क्या आएगा, zero, one into minus three क्या आएगा, minus three, and minus three by two into minus three कितना आएगा, नाइन बाई टू। तो अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो माइनस सिक्स प्लस नाइन, तो आपका थ्री बाई टू जो ऑप्शन बी में दिया है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if k is a real number, अरे ये तो प्रॉपर्टी आ गई, कौन सी, तो आपको मालूम है कि सर के ए का डिटर्मिनेंट होता है k raise to n into A का डिटर्मिनेंट, यहाँ पे ए के बदले डी वर्ड यूज किया है तो के डी का डिटर्मिनेंट क्या होगा, तो k raise to n into D का डिटर्मिनेंट। बहुत ही फेमस ये प्रॉपर्टी है और ऑप्शन डी में ये दी गई है, तो आंसर क्या आना चाहिए, ऑप्शन डी। अगले क्वेश्चन क्यों बढ़ रहे हैं, यहाँ पे देखो आपको हरी सब्जी खा के बस चीजों को समझना है, फोटो सेट करनी है। देखो यहाँ पे थ्री वन टू है, यहाँ पे थ्री वन फोर है, तो पहला काम आप ये कर लो कि आर थ्री में से टू कॉमन ले लो। तो चलो ये थ्री वन टू हो गया, ये फाइव फोर वन हो गया, फाइव फोर वन भी है, यहाँ पे टू सेवन जीरो चाहिए, यहाँ पे फोर फोर्टीन जीरो दिया है, तो दूसरा काम कर लो, सी थ्री में से भी टू को कॉमन ले लो, तो ये के आपको फोर के दिख जाएगा और ये दोनों डिटर्मिनेंट सिमिलर दिख जाएंगे तो कैंसिल आउट होंगे, तो इधर वन बचेगा। सो फोर के वन है तो के आपका वन बाई फोर बन जाएगा, तो के one by four option A में प्लस है, तो राइट आंसर क्या आना चाहिए, ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। एक कंटिन्यूटी का mcq प्रिडिक्टेबल है ही, अब कौन सा आता है वो मैटर करता है। वैसे तो यहाँ पे बोल के रखा है कंटिन्यूअस है, तो कंटिन्यूअस कहाँ पे होगा, जहाँ पे फंक्शन ब्रेक हुआ होगा। फंक्शन ब्रेक कहाँ पे हुआ है, तो पाँच पे हुआ है और दस पे हुआ है। कंटिन्यूटी का क्या मतलब होता है, तो limiting value is equal to point value, मतलब कि लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए, मतलब कि लेफ्ट हैंड लिमिट फाइव के लिए लेफ्ट राइट हैंड लिमिट फाइव के लिए सेम होनी चाहिए, तो मतलब कि five A plus B thirty five minus five thirty होना चाहिए। सिमिलरली आप चाहो तो टेन के लिए चेक कर सकते हो, तो सेवेंटी माइनस फाइव तो sixty five is equal to ten B plus three A होना चाहिए। आप इन दोनों को एलिमिनेट करो या तो ऑप्शन को इस इक्वेशन के अंदर सब्सटीट्यूट करो, जो सेटिस्फाई करेगा वो आपका आंसर है। तो आपको इवन ये भी कष्ट करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आप ये एक इक्वेशन डेवलप कर लो। देखो फाइव टेन रखोगे तो twenty five ten thirty five thirty नहीं होता है, तो ये आंसर नहीं है। फाइव फाइव रखोगे ट्वेंटी फाइव फाइव थर्टी होता है, ये आंसर हो सकता है। टेन फाइव रखोगे फिफ्टी प्लस फाइव, ये आंसर नहीं है। जीरो जीरो के लिए आंसर नहीं है। तो एक ही ऑप्शन आपको कंप्लीट सॉल्यूशन इस इक्वेशन का दे रहा है, तो वहीं से बाकी आप एलिमिनेट करोगे तो फाइव फाइव आप जनरेट कर पाओगे। कंप्लीट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, यहाँ पे देखो आपको है ना एकदम मतलब के कंसेप्ट के साथ जाना है, डिफरेंशिएट करना है। जस्ट आपको यहाँ पे गिवन है x is equal to cos x y, आप यहाँ क्या करोगे, differentiate with respect to x, तो x का क्या हो जाएगा वन, cos का क्या हो जाएगा माइनस साइन एक्स वाई, और एक्स वाई का क्या हो जाएगा x y one plus y. इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, तो ये minus x into sine x y into y one, complete, x आगे लिखा वाई वन पीछे लिखा, minus y sine x y किसके इक्वल टू वन इक्वल टू, तो ये minus y sine x y इधर आ गया, तो one plus y sine x y, आपको वाई वन चाहिए तो उसके अलावा जो चीज़ें हैं जैसे कि minus x sine x y और डिनोमिनेटर में चला गया तो आपको वाई वन मिला। यहाँ से आप minus one by x throughout आगे रख रहे हो तो वन अपन साइन क्या कहलाएगा कोसेक एक्स वाई, और यहाँ पे जब डिवाइड करोगे तो साइन एक्स वाई कैंसिल हो जाएंगे तो क्या बचेगा वाई। तो बेटा यही तो आपको पूछा था वाई वन, तो आपका आंसर आना चाहिए था minus one upon x cosec x y plus y, जो आपको ऑप्शन डी पे प्लेस है।
ठीक है, सही आंसर लाने के बाद सुपर फास्ट सही ऑप्शन चूज करके टिक करना, ये भी मतलब कि एक हुनर होता है जो आपको डेवलप करना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो और कुछ मालूम हो कि ना हो, आपको ये चीजें जरूर से मालूम होनी चाहिए कि साइन कोस इनवर्स या कोस साइन इनवर्स क्या होता है, तो अंडर रूट वन माइनस जो दिया है उसका स्क्वायर, सही है। यहाँ पे बस ये चेक कर लेने का कि x जो है वो वैलिड होना चाहिए, माइनस वन से वन के अंदर होना चाहिए। अगर आप ये कहानी जानते हो तो आपको देखो ये दिया है, मतलब कि आपको बेटा यहाँ क्वेश्चन देख के ही मालूम चलना चाहिए कि under root one minus x square का डिफरेंशिएट पूछे हैं। रूट का क्या होगा, तो वन ओवर टू रूट, और वन माइनस एक्स स्क्वायर का क्या होगा, माइनस टू एक्स, तो टू टू कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो minus x over under root one minus x square, ये आपका करेक्ट आंसर होगा जो आपको ऑप्शन डी में प्लस, मतलब आज ऑप्शन डी कुछ ज्यादा ही दिख रहे हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो the volume of a sphere, तो भाई सबसे पहले किसकी बात हो रही है, तो आप बोलोगे सर स्फीयर की बात हो रही है। स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, तो दुनिया जानती है four by three pi r cube, increasing at the rate of pi centimetre cube per second, तो मतलब कि आपको dv by D T unit से मालूम चला कि सर ये तो pi centimetre cube per second है। The rate at which the radius increasing is when the radius three centimetre, अगर आर थ्री सेंटीमीटर है तो d r by D T कितना होगा, फिजिक्स टाइप का क्वेश्चन हो गया। तो आप इसको डिफरेंशिएट कर रहे हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो आपको मिलेगा dv by d t is equal to three three cancel out, so four pi r square और आर का हो जाएगा d r by d t. अब dv by d t pi है तो ये पाई इस पाई के साथ कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो d r by d t आपको मिलेगा one over four, r three है तो आर स्क्वायर, तो मतलब कि वन ओवर थर्टी सिक्स, सही है, सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो आपका आंसर होना चाहिए था one over thirty six centimetre per second, जो ऑप्शन ए में देके रखा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। एक क्वेश्चन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का आप 100% एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपके आने वाले एग्जाम में आपको सोल्व करके ही आना है। क्या करने का होता है, first differentiation, critical point, wavy curve, वहां से आपका इंटरवल मिल जाता है, तो ये वही उसी की प्रैक्टिस करा रहा है। इस क्वेश्चन में आपको एफ ऑफ एक्स गिवन है, क्या गिवन है बेटा, तो आप बोलोगे sir x plus two e raise to minus x, increasing decreasing का क्वेश्चन है, तो आपने फर्स्ट डिफरेंशिएट कर लिया, मल्टीप्लीकेशन रूल लगाया, पहला एज इट इज, दूसरे का डिफरेंशिएट क्या होगा, minus e raise to minus x compulsory plus, दूसरा एज इट इज, पहले का डिफरेंशिएट क्या होगा वन, ये आपका पहला है, ये आपका दूसरा है, सही है। यहाँ से आप minus e raise to minus x common ले लोगे तो यहाँ पे एक्स प्लस टू बचेगा और यहाँ पे बचेगा माइनस वन, तो जनरली आपका फर्स्ट डिफरेंशिएशन आया है कुछ इस फॉर्म में। यहाँ से वेवी कर्व का आप सहारा लोगे तो ये तो भगवान जी से लिखवा के लाया है, ऑलवेज पॉजिटिव रहेगा, तो जस्ट आपका critical point minus one generate हुआ है।
डिफरेंशिएशन की साइन माइनस है तो राइट मोस्ट रीजन माइनस आएगा, तो यहाँ पे ओड डिग्री है तो साइन चेंज हो जाएगी तो प्लस आ जाएगा। यहाँ माइनस इन्फिनिटी होता है, यहाँ प्लस इन्फिनिटी होता है। आपको इंक्रीजिंग पूछा है तो आपको प्लस साइन पूछी है तो कहाँ से कहाँ तक, तो आप बोलोगे सर माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन तक, जो आपको ऑप्शन ए में मिला है। तो राइट आंसर क्या आना चाहिए फ्रेंड्स, ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं। At which point on circle the tangent is horizontal. आपको एक कर्व का इक्वेशन, वैसे तो सर्कल बोल ही दिया है तो सर्कल का इक्वेशन दे के रखा है, इसके कौन से पॉइंट पे टेंजेंट हॉरिजॉन्टल होगा। बेटा हॉरिजॉन्टल टेंजेंट की फोटो कैसी आती है ऐसी, तो आपको मालूम होना चाहिए कि सर इसका स्लोप कितना होता है, तो आप जानते ही हो कि सर जीरो होता है। मतलब कि इनडायरेक्टली ये लाइन आपको बता रही है कि भाई dy by D x आपका जीरो है। तो आप इसका डिफ्रेंशिएट करोगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो आपको मिलना चाहिए two x plus two y d y by d x जो जीरो है माइनस टू माइनस थ्री का हो जाएगा जीरो, तो ये टर्म तो कैंसिल आउट हो गई, तो टू एक्स आपको टू मिलेगा, एक्स आपको वन मिलेगा। एक्स आपको वन जस्ट एक ही ऑप्शन में है तो आपका आंसर तो यहाँ से ठीक हो जाएगा। अगर आपको एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो x is equal to one को आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट करोगे तो one plus y square minus two minus three is equal to zero, तो वाई स्क्वायर आपको फोर मिलेगा, तो वाई आपको प्लस और माइनस टू मिल जाएगा। तो यहाँ से आप one two and one minus two जो आपके रिक्वायर्ड पॉइंट है वो मतलब खोज पाओगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Local maximum value of the function. तो बेटा यहाँ पे आपको एक फंक्शन दे के रखा है, क्या दिया है, log x अपन x, आपको मैक्सिमम मिनिमा का क्वेश्चन है तो आप फर्स्ट डिफरेंशिएट किए तो आपको एफ डैश एक्स मिला। यहाँ पे डिवीजन रूल लगा सकते हो, नीचे वाला एज it is, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन कंपलसरी माइनस ऊपर वाला एज it is, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन अपन नीचे वाले का स्क्वायर। तो जनरली ये one minus log x upon x square हुआ। फिर क्रिटिकल पॉइंट के लिए दुनिया बोलती है कि सर फर्स्ट डिफरेंशिएशन जीरो होना चाहिए, रेशियो जीरो तब होता है जब न्यूमरेटर जीरो होता है, तो मतलब वन माइनस log x आपका जीरो होना चाहिए, तो मतलब कि log x आपका वन होना चाहिए, तो मतलब कि x आपका ई होना चाहिए। वैसे तो सेकंड डिफरेंशिएशन वेरिफिकेशन दुनिया बताती है, लेकिन अगर आपको एक ही क्रिटिकल पॉइंट मिले और ऑप्शन में डज नॉट एग्जिस्ट वर्ड ना हो तो आप डायरेक्टली मालूम चल जाना चाहिए कि जो पूछा है वो यही है। तो आपको पॉइंट तो मिल गया है x is equal to e के लिए मैक्सिमम है, लेकिन आपको वैल्यू पूछी है तो आपको क्या करना है, इस पॉइंट को फंक्शन में रख देना है। तो आपका आंसर मैक्सिमम जो वैल्यू आपको पूछी है मैक्सिमम वैल्यू वो कितनी मिली, तो log e by e, log e तो साईं बाबा होते हैं, तो आपका आंसर क्या आया वन बाई ई, जो आपको ऑप्शन सी में देके रखा है। परफेक्ट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो सब सेट है। जीवन का सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है सच्ची जोड़ी बनाना, एकदम प्रॉपर जोड़ी अगर बनती है तो जीवन आसानी से गुजर सकता है। तो वैसे यहाँ पे आपको sine x square into cos x square दिख रहा है, आपको जोड़ी टू चाहिए तो बैलेंस करने के लिए वन बाई टू, और बेटा इसका आपको डिफरेंशिएट पूछा है तो ये वन बाई टू आगे आ गया और ये हो गया two sine theta cos theta, मतलब कि साइन टू थीटा, और साइन का डिफरेंशिएशन कॉस होता है और टू एक्स स्क्वायर का होगा फोर एक्स और आगे चल रहा है वन बाई टू, तो final answer two x cos two x square. तो आपका answer two x cos two x square option B पे प्लेस है, तो राइट आंसर क्या आना चाहिए, ऑप्शन बी।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। इस टाइप का क्वेश्चन का सोल्व करने का तरीका क्या है, या तो मतलब कि आप डिटर्मिनेंट्स की प्रॉपर्टी में एकदम प्रो हो, दूसरा तरीका जो मैं यूज करता हूँ पर्टिकुलर mcq के लिए कि मैं स्पेशल वैल्यूज एज्यूम कर लेता हूँ। मान लो कि ए टू है, बी थ्री है और सी फोर है, तो मेरा जो डिटर्मिनेंट है वो क्या वैल्यू जनरेट किया, तो थ्री ए मतलब कि सिक्स, बी माइनस ए मतलब कि वन, सी माइनस ए मतलब कि टू, ए माइनस बी मतलब कि माइनस वन, थ्री बी तो मतलब कि नाइन, सी माइनस बी तो मतलब कि वन, ए माइनस सी मतलब कि minus two, B minus C मतलब कि माइनस वन और थ्री सी मतलब कि ट्वेल्व। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ट्वेल्व नाइन ज़ा one zero eight plus one, one zero nine into six तो सिक्स फिफ्टी फोर, परफेक्ट। माइनस के साथ माइनस ट्वेल्व प्लस टू तो माइनस टेन, तो ये हो जाएगा आपका plus ten, and last one one plus eighteen मतलब नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, डन। तो एट फोर ट्वेल्व हो गए, carry I one, four one five five zero, carry I one, तो ये हो गया सेवन जीरो टू। कौन सा ऑप्शन आपको सेवन जीरो टू जनरेट करके दे रहा है, क्या फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है क्या, देख लेते हैं। तो यहाँ से ए बी सी चाहिए तो टू थ्री ज़ा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर का three seventy two into A plus B plus C तो four plus three seven plus two nine, nine two ज़ा एटीन, अपने को तो टू चाहिए था तो यही आंसर यूनिट प्लस टू चाहिए था ना, एग्जैक्टली गिनना हो तो नाइन टू ज़ा एटीन कैरी आई वन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री वन सिक्सटी फोर, तो ये तो आपका आंसर नहीं बना। यहाँ पे देख लेते हैं तो three time A plus B plus C, तो ये three time A plus B plus C अभी हम लोग लाए थे, कितना लाए थे नाइन, और टू टू का मल्टीप्लीकेशन का सम, तो ये six plus twelve eighteen plus eight twenty six, तो जनरली ये हो गया आपका ट्वेंटी सिक्स थ्री ज़ा सेवेंटी एट इंटू नाइन, तो नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, कैरी आई सेवन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री और सेवन सेवेंटी, सेवन जीरो टू ही चाहिए था अपने को। यहाँ से श्योर हो जाने का कि यही आंसर है, ठीक है। आपको क्या करना है, A two B three C four, ये जनरली ऐसी वैल्यू है कि जिसके अंदर एक ही ऑप्शन करेक्ट जाएगा। अगर आप वन टू थ्री लोगे तो हो सकता है कि दो ऑप्शन का सही आंसर आए, फिर जाके आपको वापस यही अप्रोच जाना पड़े, उससे अच्छा डायरेक्टली आप इसी अप्रोच के साथ आगे बढ़िए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो यहाँ पे अपने को डिनोमिनेटर से नफरत होती है लिमिट चैप्टर से ही, तो ये तो उसका बड़ा भाई ये इंटीग्रेशन है, तो अपने को डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर प्लस वन दिया है तो उसको कैसे दूर कर सकते हैं, बस ये लॉजिक आपके पास होना चाहिए। तो एक्स स्क्वायर प्लस वन यहाँ पे एक्स रेस टू सिक्स है तो इसका क्यूब टाइप का सोच लो, तो x raise to six plus one आपका न्यूमरेटर से सजा होना चाहिए था, नहीं था तो कर लिया, बैलेंस करने के लिए माइनस टू कर दिया, तो चीज़ें जो देख के रखी है वही हो गई। अब इससे फायदा क्या हुआ, तो A cube plus B cube क्या हुआ, तो A plus B another bracket A square minus A B plus B square divide by separate कर दिया तो x square plus one minus two by x square plus one, सही है।
आई होप के मतलब कि अब आपको ये जो इंटीग्रेशन के आठ mcq है वो दिक्कत नहीं दे रहे होंगे। यहाँ पे x square plus one cancel out हो गया, तो ये हो गया आपका x five by five minus x cube by three plus x minus two tan inverse x. ये तो मतलब बच्चा बच्चा बना लेगा ना, तो आंसर आना चाहिए था आपका x five by five minus x cube by three plus x minus two tan inverse x. तो यहाँ से ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर बन जा रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो आपको मालूम है कि इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन एक दूसरे की रिवर्स प्रोसेस है, ठीक है, एंटी डेरिवेटिव बोला जाता है इंटीग्रेशन को। तो आपको integration of f of x दे के रखा है और आपको फंक्शन पूछा है, तो आप क्या करो, बोथ साइड डिफरेंशिएट कर लो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो इधर आपको मिल जाएगा एफ ऑफ एक्स, ये फाइव आगे आ गया, वहाँ पे उसकी एक पावर घट गई और log x का वन अपन एक्स हो गया और बाई फाइव तो चल ही रहा है, सी का जीरो हो जाएगा, तो फाइव फाइव कैंसिल आउट। तो आपका आंसर होना चाहिए था log x raise to four by x। तो log x raise to four by x आपका ऑप्शन बी में गिवन था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। तो देखो यहाँ पे ये x बोला यार मुझे तो यहाँ ज़्यादा अच्छा लगता है, तो ई लोग पति पत्नी कैंसिल आउट, तो ये आपको सबसे पहले फील होना चाहिए कि सर ये क्वेश्चन दिया है, मतलब कि आपको बेटा ये क्वेश्चन दिया है, तो समवन रेस टू एक्स, ठीक है, just like a raise to x का क्या होता है इंटीग्रेशन, तो आप बोलोगे sir a raise to x upon log a, तो इसका क्या होना चाहिए था, तो a e raise to x upon log a e plus c. आप जस्ट इसको फाइनली सोल्व कर लो, तो ये क्या हो गया आपका a e raise to x upon log a plus log e, log e कितना होगा वन, तो आपका a raise to x upon one plus log a जो आपको ऑप्शन बी में दिया है, तो राइट आंसर क्या आना चाहिए आपका ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो आपको मालूम है कि अगर नीचे भाई ऊपर भाभी दिख जाता है तो आंसर लॉग मोड भाई आता है। यहाँ पे आंसर लॉग मोड भाई आ चुका है, तो मतलब कि ये भाई है और ये भाभी है। भाभी means what, differentiation of denominator, right. तो मतलब कि इसी का डिफरेंशिएशन ये है, शायद से आपके एनसीईआरटी का ही mcq है, तो वैसे तो आपको आता होना ही चाहिए, नहीं आ रहा है तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आगे से अगर रिपीट होगा तो आप एकदम प्रो बन गए होगे। एक्स रेस टू टेन का differentiation ten x raise to nine तो दे के रखा है, तो मतलब कहीं ना कहीं ये a into ten raise to x minus one जो है वो क्या है, तो टेन रेस टू एक्स का डिफरेंशिएशन है। ये क्या लिख के दिया है, तो a ten raise to x upon ten, क्योंकि ten raise to x into ten raise to minus one, ten raise to minus one को वन अपन टेन बोल सकते हैं। टेन रेस टू एक्स का डिफरेंशिएशन दुनिया जानती है, ten raise to x into log ten, तो यहाँ से ten raise to x ten raise to x cancel out हो गए, तो a is equal to ten into log ten, तो ये बोले यार अपनी जगह तो ये ज़्यादा सुटेबल है, तो log ten raise to ten ये आपको ए की वैल्यू मिलेगी, तो ए का क्या आंसर आएगा log ten raise to ten, जो ऑप्शन। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है माइनस फोर से four mod of x plus two d x. वैसे तो आपको सिखाया गया था कि अगर मॉड्यूलस फंक्शन का इंटीग्रेशन करने को आया तो उसके क्रिटिकल पॉइंट से फंक्शन को आप ब्रेक कर सकते हो, तो मतलब कि इसका क्रिटिकल पॉइंट माइनस टू है, तो आपके पास मतलब कि एक तरीका है कि सर माइनस फोर से माइनस टू वहाँ पे ये नेगेशन हो जाएगा, मतलब कि minus of x plus two का इंटीग्रेशन प्लस माइनस टू से फोर, वहाँ पे एक्स प्लस टू का इंटीग्रेशन, और फिर दोनों का सम करके लास्ट में आप आंसर लगा दोगे। तो वो तो एक तरीका मतलब जग जाहिर है। दूसरा तरीका ये होता है कि अगर आपको हल्का फुल्का ग्राफ अगर आता है तो कुछ आपको ज़्यादा ही फायदा हो जाएगा। जैसे कि क्रिटिकल पॉइंट है आपके पास माइनस टू और मॉड्यूलस फंक्शन का ग्राफ कहीं ना कहीं तो आप सीखे होंगे कि वी टाइप का आता है, ठीक है। राइट हैंड साइड कैसे खुलता है तो एज इट इज खुल जाता है, तो इसका इक्वेशन होगा y is equal to x plus two. Left hand side कैसे खुलता है तो साइन बदल के खुलता है, तो इसका इक्वेशन होगा माइनस एक्स माइनस टू। आपको जो एरिया पूछा है वो कहाँ से कहाँ तक पूछा है, मान लो कि माइनस फोर यहाँ पे है और फोर यहाँ पे है, तो आपको बेटा ये वाला एरिया प्लस ये वाला एरिया इतना आपको पूछा है। अगर आप इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी से जा रहे हो तो भी आपका मतलब लास्ट में आंसर तो यही आएगा। अब देखो अगर आप इस तरह से समझ रहे हो, मान लो कि ये एरिया को मैं ए वन नाम दे रहा हूँ, इस एरिया को मैं ए टू नाम दे रहा हूँ, तो आपको A one plus A two पूछा है, जहाँ पे ए वन क्या है तो राइट एंगल ट्राइंगल है, जिसमें ये दूरी कितनी है तो माइनस टू से माइनस फोर मतलब टू जितनी है, ये दूरी कितनी है तो आप इस इक्वेशन में y के बदले माइनस फोर रखोगे तो x is equal to four minus two तो टू जितनी हो जाएगी। वैसे ही ये दूरी कितनी है तो माइनस टू से फोर तक मतलब कि सिक्स जितनी है, और ये दूरी कितनी है तो आप इस इक्वेशन में x के बदले फोर रखोगे तो ये सिक्स आ जाएगा, y आपको कितना मिल जाएगा सिक्स। परफेक्ट है। यहाँ पे आपने क्या किया है, x के बदले माइनस फोर रखा है तो फोर माइनस टू तो टू हुआ है, सही है, ओके। तो ए वन मतलब कि हाफ बेस इंटू हाइट, यहाँ टू टू कैंसिल आउट हो गया तो टू बचा, A two half base into height, तो यहाँ टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री थ्री सिक्स ज़ा एटीन, सही है। तो आपको यहाँ पे दोनों का सम पूछा था तो टू प्लस एटीन तो क्या आंसर आएगा बेटा ट्वेंटी, जो आपको ऑप्शन बी में प्लेस है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, जैसा कि आज के सेशन के पहले क्वेश्चन में मैंने आपको ट्रिक दी थी ना, याद है ना कि एक अगर एलिमेंट दे तो आंसर टू है, दो एलिमेंट दे तो आंसर वन है। वैसे ही यहाँ पे जो मैं फिगर बना दूंगा ये आपको ना सिर्फ अपने बोर्ड के एग्जाम के लिए बट गुजकेट के एग्जाम में भी ये फिगर दिमाग में रख के जाना है। फिगर क्या है तो वही इलेवंथ का प्यार है ये। ये मान लो कि आपका x is equal to zero है, ये मान लो कि x is equal to pi by two है, इसका एग्जैक्टली मिडल में आता है x is equal to pi by four. इसके अंदर में साइन और कॉस का ग्राफ आपको मालूम होना चाहिए। साइन जीरो जीरो होता है, sine pi by four one by root two होता है और sine pi by two one होता है। तो ये जो मैं ड्रॉ किया ये साइन एक्स का ग्राफ हुआ। वैसे ही कॉस ज़ीरो वन होता है, cos pi by four one by root two होता है और cos pi by two zero होता है। तो ये जो मैंने ड्रॉ किया ये कॉस एक्स का ग्राफ हुआ। डन है। मेरे को ये सारे एरिया जानने में इंटरेस्ट है, ये कितना होगा, फिर ये कितना होगा और ये कितना होगा। मान लो कि ये ए वन है, ये ए टू है और ये ए थ्री है, तो सबसे पहली चीज़ आपको सिमेट्रिसिटी से मालूम पड़ेगा कि ए वन और ए थ्री सेम है। अगर गिनना है तो कैसे गिनेंगे, अलग अलग भी गिन सकते हैं। ये मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूँ, फिर क्वेश्चन तो अपने आप आप सोल्व कर लोगे, सही है। ये फिगर आपको एग्जाम हॉल के अंदर दिमाग में बैठा के जानी हो सकता है डायरेक्टली आपको पूछ ली जाए और आंसर भी आपका तुरंत आ जाए। डन है। ए वन कैसे गिना जाएगा, मतलब कि मेरे को इतना एरिया चाहिए, तो आप देख रहे हो कि जीरो से पाई बाई फोर तक, जीरो से पाई बाई फोर तक, यहाँ पे ऊपर कौन है तो कॉस है, माइनस करके नीचे कौन है तो भाई साइन है। आपको जस्ट ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करना है, तो आपको जरूर से आता है कॉस का इंटीग्रेशन साइन एक्स होता है, माइनस साइन का इंटीग्रेशन कॉस एक्स होता है। रेंज लग जाती है जीरो से पाई बाई फोर, जब आप पाई बाई फोर सब्सटीट्यूट करते हो तो one by root two plus one by root two, two by root two तो रूट टू, माइनस करके जीरो सब्सटीट्यूट करते हो तो ये जीरो और कॉस जीरो वन होता है। ये आपका ए वन आया। वैसे ही आपको ए थ्री इतना ही आएगा, लेकिन एक बार गिन लो, पहली और आखिरी बार गिन लो। अगर ए थ्री आपको गिनना है, मतलब कि ये वाला पोर्शन की बात कर रहा हूँ, तो कैसे गिना जाएगा, पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक, पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक, ऊपर यहाँ पे चल रहा है साइन एक्स, माइनस करके नीचे यहाँ पे चल रहा है कॉस एक्स का इंटीग्रेशन, तो साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स और माइनस कॉस एक्स का इंटीग्रेशन माइनस साइन एक्स, तो माइनस कॉमन तो cos x plus sine x, और रेंज लग गई है आपकी पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक, तो ये minus as it is pi by two रखेंगे, cos pi by two zero, sine pi by two one, minus करके पाई बाई फोर रखेंगे तो one by root two plus one by root two, two by root two, तो मतलब कि रूट टू, ये माइनस मतलब के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होगा तो ये भी कितना आएगा रूट टू माइनस वन। तो आपको मालूम चल गया कि सर ये रूट टू माइनस वन होता है, ये भी कितना होता है रूट टू माइनस वन होता है, ठीक है। ये कितना होगा ए टू एरिया, तो अगर आपको ए टू गिनना है तो आप देख पा रहे हो कि सर जीरो से पाई बाई फोर तक आपका चल रहा है साइन एक्स, और पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक, पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक आपका चल रहा है कॉस एक्स। डन है। तो साइन का इंटीग्रेशन दुनिया जानती है माइनस कॉस एक्स, रेंज लग गई आपकी जीरो से पाई बाई फोर तक। कॉस का इंटीग्रेशन भी दुनिया जानती है साइन एक्स, रेंज लग गई है पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक। अगर आप पाई बाई फोर रखते हो तो minus one by root two minus minus plus cos zero one हो जाता है। डन है। वैसे ही प्लस करके यहाँ पे पाई बाई टू रखते हो तो वन, माइनस करके साइन एक्स रखते हो तो वन बाई रूट टू, तो ये वन प्लस वन आपका ए टू गिन रहा हूँ तो ये टू Minus one by root two minus one by root two, तो मतलब minus two by root two, तो मतलब कि माइनस रूट टू, यहाँ से रूट टू कॉमन, तो ये हो जाएगा आपका रूट टू माइनस वन। ये क्या हो जाएगा आपका root two into root two minus one. तो ये जो एरिया आया ये root two into root two minus one, done है। अब देखो आपको क्या पूछा है, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से pi by two sine x minus cos x, मतलब कि A one plus A three पूछा है इस क्वेश्चन में। क्या पूछा है, A one plus A three. तो A one plus A three कितना होगा, तो two times root two minus one कितना होगा, two times root two minus one. ये रूट टू माइनस वन, ये भी रूट टू माइनस वन, तो two times root two minus one. और ये जो मैंने आपको फिगर बना दी है ये आपके दिलो दिमाग में बैठ गई होनी चाहिए कि सर ये रूट टू माइनस वन, ये भी रूट टू माइनस वन और ये root two times root two minus one. Technically ये होता है two minus root two, but उसको हम सिमेट्रिसिटी के हिसाब से अगर याद रखना है तो कुछ इस वैसे याद रखेंगे। दिमाग में बैठ गया भाई, काम लगेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो ये तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। जब भी बेटा आपको ए से बी एफ ऑफ एक्स, नीचे भी कहीं एफ ऑफ एक्स और दूसरी term f of a plus b minus x दिख जाए तो इसका आंसर फिक्स होता है b minus a by two. यहाँ पे देख लो f of x, f of x, ये देख लो zero plus four thousand twenty eight minus x दिख गया, तो मतलब इसका क्या आंसर आएगा four thousand twenty eight minus zero by two, मतलब ट्वेंटी फोर्टीन। क्या आंसर आना चाहिए फ्रेंड्स इसका, ट्वेंटी फोर्टीन, जो ऑप्शन सी में देकर रखा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। रूट से तो अपने को नफरत है ही, आपको भी मालूम है। तो पहला काम ये किया कि x को टी स्क्वायर बोल दिया गया, तो डी एक्स अपना टू टी डी टी हो गया। तो यही क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया, डी एक्स का मतलब two t d t upon x का मतलब t square minus root x का मतलब टी। अब देखो ध्यान से, x जब आपका चार है तो टी स्क्वायर आपका फोर हुआ, तो टी आपका टू हुआ। x जब आपका नाइन है तो टी स्क्वायर नाइन हुआ, तो टी आपका थ्री हुआ। तो ये टू आगे, ये टू टू थ्री, ये टी डी टी, यहाँ से टी कॉमन लेके कैंसिल आउट हो गया, तो ये हो गया डी टी और ये हो गया आपका टी माइनस वन। तो ये टू टाइम्स ये log of t minus one और रेंज लग गई है आपकी टू से थ्री तक। तो ये टू टाइम्स जब थ्री रखेंगे तो log टू होगा, माइनस करके टू रखेंगे तो log वन होगा जो अपने आप में जीरो होता है। तो अपना आंसर टू log टू, तो अपना आंसर log फोर, ये टू ऊपर चला गया, डन। तो log फोर आपको ऑप्शन बी में प्लेस करके दिया है, तो आपका राइट आंसर क्या आना चाहिए था, ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। यहाँ मतलब कि जो इंटीग्रेशन के आठ mcq होते हैं ना, वो मैं समझ सकता हूँ कि सबके मन में यही होगा कैसे आएंगे, पूरे हो गए, आसान थे, आपका पेपर भी आसान आएगा, उसके इंटीग्रेशन भी आसान आएंगे। खाली बेसिक जो चीज़ होती है ना वो आपको आती होनी जरूरी है। अब देखो यहाँ से तो मतलब चैप्टर 8 के अंदर तो मतलब आप जानते ही हो कि सर के पास तो मतलब कितने सारे ट्रिक्स है। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन है, the area of region bounded by the curve y is equal to sine x. देखो साइन एक्स और कॉस एक्स दोनों आए तो थोड़ी देर पहले आपको ग्राफ बता दिया था कि उसमें ये रूट टू माइनस वन, ये भी रूट टू माइनस वन, ये root two times root two minus one, done है जब दोनों आए तब। अगर अकेला साइन आता है, अकेला कोस आता है तो एरिया कितना होता है, जितने क्वाड्रेंट होते हैं, number of quadrant is equal to your area, right. तो इस क्वेश्चन के अंदर साइन एक्स अकेला आया है और पाई से टू पाई तक आया है, तो पाई यहाँ पे टू पाई यहाँ पे, तो कितने क्वाड्रेंट कवर हुए दो, तो एरिया क्या आएगा दो। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। The area between the curve y is equal to x square, जीवन में कहीं ना कहीं तो आपने देखा ही होगा कि sir y is equal to x square ऐसा होता है, ये अपना y is equal to x square है, एक्स एक्सिस ये रहा and x is equal to four मान लो, ये x is equal to four है, तो इस एरिया की बात हो रही है। पहले चीज इसको एक लाइन है x is equal to a, equally दो हिस्सों में डिवाइड कर रही है, ये एक लाइन है x is equal to a, तो मान लो कि ये एरिया ए वन है, ये एरिया ए टू है और टोटल एरिया मान लो कि ए है, तो आप समझ सकते हो कि ए वन का डबल आपका ए होगा, या तो A one is equal to A two होगा, जैसा आप शुरुआत, या तो ए टू का डबल ए होगा, जैसा आपको मतलब फर्स्ट स्टेप लगे वैसा आप लगा सकते हो। मैंने क्या सोचा कि अगर ये लाइन इसको दो हिस्से में डिवाइड कर रही है तो ये एरिया का दुगना टोटल एरिया होगा। टोटल एरिया का क्या मतलब, इसका आपको इक्वेशन मालूम ही है, x is equal to zero, तो टोटल एरिया मतलब जीरो से फोर तक किसका भाई, तो एक्स स्क्वायर का, ये कितना होगा, तो ये टू टाइम होगा जीरो से ए तक किसका भाई, तो एक्स स्क्वायर का। बस आपको ये मतलब एक स्टार्टअप जरूरी है, अगर ये आप पकड़ लेते हो तो ये हो गया आपका x cube by three, range लग गई आपकी जीरो से four is equal to two time, again यहाँ पे एक्स क्यूब बाई थ्री, लेकिन इस बार रेंज लग गई है जीरो से ए, तो थ्री थ्री कैंसिल आउट हो गया, फोर सब्सटीट्यूट किया तो ये sixty four minus zero is equal to two times a substitute किया तो ए क्यूब, तो अल्टीमेट बेटा आपको ए क्यूब जो है ना वो थर्टी टू, थर्टी टू अपने आप में टू रेस टू फाइव होता है, तो क्यूब रूट ले लेंगे तो ए निकल जाएगा two raise to five by three, और शायद से आपको यही पूछते हैं जनरली क्योंकि बहुत ही पुराना क्वेश्चन है ये, तो आंसर क्या आ गया two raise to five by three. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The area of region bounded by the curve y is equal to x mod x, x axis. अब देखो आपका जो कर्व है y is equal to x into mod x, सही है। अगर आप x पॉजिटिव लेते हो तो इसी को आप एक्स स्क्वायर बोल दोगे, और अगर आप x नेगेटिव लेते हो तो इसी को आप माइनस एक्स स्क्वायर बोल दोगे। y is equal to x square तो अभी आपने ड्रॉ किया था पॉजिटिव के लिए, ये नेगेटिव के लिए इसका नेगेशन तो ऐसा हो जाएगा, डन है। अब अपने को कहाँ से कहाँ तक पूछा है, माइनस वन से कहाँ तक, वन तक। तो आप देख पा रहे हो कि ये ग्राफ जो है ये तो सिमेट्रिक है, तो आप टोटल गिनने जाओ, ये x is equal to zero है, तो रिक्वायर्ड एरिया को आप टू आई वन या तो टू आई समझ लो, टोटल गिन रहे हो उससे अच्छा कोई एक साइड का गिन के उसका डबल कर लो। जहाँ पे आई क्या होगा, एक साइड का लिया है तो जीरो से वन तक, और इसके अंदर ये ग्राफ क्या है एक्स स्क्वायर, ये वाला क्या है, अगर ये वाला लोगे तो माइनस एक्स स्क्वायर के साथ जाना है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर डी एक्स, तो ये हो गया आपका x cube by three, range लग गई आपकी जीरो से वन, वन रखोगे तो वन, जीरो रखने से तो जीरो आएगा, तो वन माइनस जीरो तो वन बाई थ्री आई आया आपका रिक्वायर्ड एरिया टू आई था, तो फाइनल आंसर बेटा क्या आना चाहिए आपका टू बाई थ्री, जो ऑप्शन सी में दे के रखा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे बेटा फील करो आपको one plus y one cube raise to two by three is equal to x y two दे के रखा है। अपने को मालूम है कि ऐसी रेशनल इंडेक्स काम नहीं लगती है अपने को, तो मतलब के बिलोंग्स टू एन, मतलब के इंटीजर टाइप के इंडेक्स चाहिए, तो मैं क्या किया क्यूब कर दिया, मतलब पॉलिनोमियल सही से बना हुआ होना चाहिए, तो क्यूब कर दिया, तो ये हो गया one plus y one cube का square is equal to x cube y two का क्यूब। इसमें हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डिफरेंशिएशन कौन सा है, सेकंड, और उसकी मैक्सिमम पावर कितनी है थ्री, तो इसका ऑर्डर टू और डिग्री थ्री, आपको डिग्री पूछा है तो डिग्री कितनी आएगी बेटा थ्री। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The particular solution of differential equation, आप प्रिपेयर्ड रहो, एक वेरिएबल सेपरेबल का mcq आपको बोर्ड के पेपर में जरूर से सोल्व करके आना है। देखो यहाँ पे तो ये आपको दे के रखा है x d y by d x is equal to minus y, so यहाँ d y upon y is equal to minus d x upon x, ये आपका वेरिएबल सेपरेबल हो गया, integrating both side, so d y by y is equal to minus d x by x, तो ये हो गया बेटा log y, ये हो गया आपका minus log x plus log c, तो ये log y plus log x, तो जिसको आप log xy समझ सकते हो, is equal to log c, तो log cancel out, तो आपको xy जो है वो c दे के रखा है। अब बोला है कि y2, वैसे तो यहीं से आपका आंसर ये log हो जाता है, लेकिन अगर आपको एग्जैक्टली फील लाना है कि नहीं सर, नो डाउट ये ज़्यादा मैं प्रीफर करता हूँ, टाइम टाइम मतलब हो सके उतना फास्ट अपने से आंसर आना चाहिए। अपने को अपना पेपर कैसा भी डिफिकल्ट हो, लेंदी हो, कैसा भी हो, मैक्स टू मैक्स 45 मिनट्स में कंप्लीट होना चाहिए। वो कब होगा, जब आप ऐसे छोटे छोटे टाइम बचाओगे, सी की वैल्यू ना खोजने जाके यहाँ पे आप टिक करके आओगे। अगर आपको सी में इंटरेस्ट है तो वाई ऑफ टू आपको वन दे के रखा है, इसका क्या मतलब होता है एक्स टू और वाई वन, तो यहाँ से आपको सी एक्स टू और वाई वन, तो टू इंटू वन तो सी टू मिल जाएगा, तो यहाँ से आपका exactly x y is equal to two मिलेगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं। अपने को ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पूछा है, नो डाउट आप कई बार बोर्ड ने integrating factor linear differential equation में पूछ लिए हैं, तो वापस इंटीग्रेटिंग फैक्टर से ही मोहब्बत कर सकते हैं, लेकिन सॉल्यूशन भी पूछ सकते हैं। ठीक है, क्या करना होगा, तो इसको सबसे पहले तो हम लोगों के पास जो इसका जनरल फॉर्म होता है d y by d x plus p of x into y is equal to q of x, उसके साथ इसको मैचिंग करेंगे, कंपेयर करेंगे तो p of x अपने को वन मिलेगा, q of x अपने को cos x मिलेगा। तुरंत दुनिया गिनेगी इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, e रेस टू p का इंटीग्रेशन, तो वन का इंटीग्रेशन x होगा, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर x आया। इसका जनरल सॉल्यूशन आपके एनसीईआरटी का ही mcq है, तो आपको याद होना चाहिए कि sir y into I F is equal to in integration I F into q of x d x plus c. चीज़ों को सब्सटीट्यूट करो तो y into e raise to x is equal to e raise to x into cos x d x plus c. अभी यहाँ पे यूवी में आपको जाना नहीं है, अलाइटर फॉर्मूला आपको सिखाई गई है, e raise to a x cos b x होता है तो क्या आंसर आता है, e raise to a x by a square plus b square. Cos है तो बीच में प्लस, पहला कॉस बाद में उसका अल्टरनेटिव साइन, ए और बी दोनों वन वन है तो a cos plus b sine होता है plus c, done. Y into e raise to x, तो ई रेस टू एक्स से डिवाइड लगा दो, तो y is equal to यहाँ पे हो गया आपका cos x plus sine x by two plus c e raise to minus x. तो ये कुछ आपका आंसर बना, y is equal to cos x plus sine x by two, cos x plus sine x होना चाहिए प्लस सी। यहाँ पे आपको ऑप्शन ए में ही प्लस मिला तो राइट आंसर क्या आना चाहिए इसका, ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। देखो इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके आने वाले बोर्ड के एग्जाम में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको unit vector opposite direction along x bar plus y bar minus two z bar पूछा है। तो सबसे पहले जो पूछा है वो डेवलप कर लो। एक्स बार आपके पास है वन वन जीरो, वाई बार आपके पास है जीरो वन वन और माइनस टू जेड बार, इसको माइनस टू से मल्टीप्लाई करके बना लो तो minus two zero minus two, इन तीनों का सम, तो ये हो जाएगा minus one two minus one. अब यूनिट वेक्टर तो मतलब कि इसको इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर लो तो four plus one five plus one six, तो रूट सिक्स से डिवाइड कर लो। ऑपोजिट डायरेक्शन तो इसकी साइन बदल दो, ठीक है। तो ये ये मतलब सिंप्लीफाई करोगे तो आपका answer one by root six minus two by root six और वन बाई रूट सिक्स। बहुत ही मतलब मतलब मान के चलो कि प्रिडिक्टेबल है कि ऐसा क्वेश्चन आपको करना ही है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। Next question, the position vector of the point P. देखो एक पॉइंट देके रखा है four five minus three, the distance of the point P from the plane X Y जिसका equation z is equal to zero होता है, वाई जेड जिसका equation x is equal to zero होता है और एक्स जेड जिसका equation y is equal to zero होता है। किसी भी पॉइंट का किसी चीज से डिस्टेंस अगर पूछने पूछ ले तो आपको क्या करना होता है, उस पॉइंट का उस चीज पे प्रोजेक्शन से डिस्टेंस फॉर्मूला। तो सबसे पहले इसका एक्स वाई पे प्रोजेक्शन क्या होगा, तो आप बोलोगे sir four five zero. Y Z पे प्रोजेक्शन क्या होगा, तो आप बोलोगे sir zero five minus three. और एक्स जेड पे प्रोजेक्शन क्या होगा, तो आप बोलोगे सर फोर जीरो माइनस थ्री। अब डिस्टेंस फॉर्मूला को रिलेटेड लगाओगे तो यहाँ पे आपको कितना मिल जाएगा थ्री, यहाँ पे आपको कितना मिल जाएगा फोर और यहाँ पे आपको कितना मिल जाएगा, ये जीरो था बेटा तो फाइव। अब आपको इन तीनों का सम पूछा है, ये आपका पी वन था, ये आपका P2 था, ये आपका P3 था, तो इन तीनों का आपको सम पूछा है तो three plus four seven plus five twelve. दूसरा तरीका होता है जब सारे प्लेन के साथ डिस्टेंस का सम पूछ लें तो आपको जो एलिमेंट मतलब कि जो वेक्टर दिया होता है, जो पॉइंट की पोजीशन दी गई होती है, उसका मोड का सम कर लो, ठीक है। और बाकी मैंने आपको बताया कि कभी भी आपको डिस्टेंस पूछे तो जिससे पूछा है उससे प्रोजेक्शन लेके वहाँ डिस्टेंस फॉर्मूला जो मैंने यहाँ पे आपको करके दिखाया। अब आगे वाले सेशन में अगर ये टाइप रिपीट होगी तो मैं डायरेक्टली आपको ये अपने शॉर्टकट बता दूंगा, mod four plus mod five plus mod minus three, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो। डन है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन आ गया, तो position vector of point right now इस बार ये पॉइंट है, इसका एक्स वाई प्लेन अभी समझ गए, z is equal to zero, उस पर इसका प्रोजेक्शन होगा फोर टू जीरो और उससे उसका डिस्टेंस हो जाएगा थ्री। डन, इसको आपको P1 बोला है। मैंने इन दोनों में डिस्टेंस फॉर्मूला लगाई तो थ्री आया है, सही है। ओके, वाई एक्सिस, वाई एक्सिस पे इसका प्रोजेक्शन हो जाएगा जीरो टू जीरो, डन है। तो और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगाऊंगा तो सोलह जीरो नौ पच्चीस, तो मतलब ये हो जाएगा फाइव, जो आपका P2 दिया है, अपने तो बेसिक के साथ ही जाते हैं। दोनों का सम तो थ्री प्लस फाइव कितना हो जाएगा एट, कंप्लीट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो एक mcq प्रिडिक्टेबल है, आगे दो वाले तो क्या होता है कि एक दो स्कॉलर लड़कों की पहचान करने के लिए वो mcq डाले गए होते हैं। ये इस टाइप का mcq आपको आपके आने वाले एग्जाम में जरूर से मिल जाएगा, किसी वेक्टर का किसी वेक्टर पर प्रोजेक्शन। फॉर्मूला क्या होती है, दोनों की डॉट प्रोडक्ट, अपन जिस पे ले रहे हैं उसका मैग्नीट्यूड अगर वेक्टर फॉर्म में चाहिए तो जिस पे ले रहे हैं उसकी डायरेक्शन मतलब कि उसका यूनिट वेक्टर। जैसे कि यहाँ पे आपको वेक्टर फॉर्म में पूछा है तो क्या फॉर्मूला बन जाएगी, मान लो कि ए बार का बी बार पे प्रोजेक्शन पूछा है तो क्या होगा, A bar dot B bar upon mod B bar into B caret. Done है। तो यहाँ पे A bar dot B bar आपको बनाना ही है, तो ये देख लो minus eight minus two plus four upon mod B bar, तो four plus one five plus one root six into unit vector along B bar, तो मतलब कि ये two one one divide by its own magnitude. तो ये हो गया है आपका माइन मतलब कि माइनस टेन प्लस फोर तो माइनस सिक्स, ये root six root six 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 cut गए तो जस्ट माइनस, तो मतलब कि minus two minus one minus one, तो आपका answer minus two minus one minus one. Next MCQ की ओर बढ़ रहे हैं। देखो ये पहले पेपर में भी मैंने आपको सिखाया था, वापस आपको सिखा रहा हूँ। ए बी को परपेंडिकुलर कौन होता है, दो वेक्टर होते हैं प्लस और माइनस, इन दोनों का इंटरचेंज कर देने का और इसकी साइन चेंज कर देने की सेकेंड वन वाले की, ठीक है। अगर यूनिट वेक्टर पूछे तो इसी को इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देने का। तो बेटा यहाँ पे थ्री फोर, तो आप लिखोगे सर फोर थ्री, इसकी साइन बदल दी, यहाँ प्लस और माइनस लगा दिया। आपको यूनिट पूछा है तो सोलह नौ पच्चीस, तो डिवाइड बाई फाइव, तो दो मिलेंगे, एक प्लस वाला खोलोगे तो four by five minus three by five, अगर माइनस वाला खोलोगे तो minus four by five three by five. अब देख लो आपको क्या, देखो दोनों प्लस नहीं है, minus four by five three by five दिखा तो यही आंसर है, माइनस थ्री बाई फाइव शुरुआत में नहीं आ रहा है और दोनों प्लस नहीं है, तो यहाँ से भी आप या तो फिर आप ऑप्शन वेरीफाई कर लो डॉट प्रोडक्ट जीरो के साथ। डन है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। देखो यहाँ पे आपको एक वेक्टर दे के रखा है टू वन वन, ठीक है, दूसरा भी दे के रखा है आपको one minus one minus one. ये बोला है कि पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड है, क्या बोला है, पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड है, तो इनके डायगोनल के बीच का एंगल क्या होगा। अच्छा mcq बन गया है। सबसे पहले आपको यहां से कंसेप्ट एडॉप्ट कर लेना है। मान लो कि ये कोई पैरेललोग्राम है जिसकी एक साइड ए है, दूसरी साइड बी है, तो ये जो डायगोनल होगा ना बेटा ये ए प्लस बी होगा, और ये जो दूसरा डायगोनल होगा ना बेटा वो होगा ए माइनस बी। तो डायगोनल वन जो क्या होगा इन दोनों का सम, डायगोनल टू जो क्या होगा इन दोनों का डिफरेंस। तो ए प्लस बी गिना मैंने तो थ्री जीरो जीरो मिला, ए माइनस बी गिना मैंने तो वन टू टू मिला। अब दो वेक्टर के बीच का एंगल मान लो कि थीटा है तो कोस थीटा इन दोनों की डॉट प्रोडक्ट होती है, तो न्यूमरेटर आपका थ्री हो गया, डिनोमिनेटर तो इसका मैग्नीट्यूड थ्री और इसका magnitude B three, three three cancel out, तो थीटा आपका मिल गया cos inverse one by three. कितना मिला बेटा, cos inverse one by three, जो आपको ऑप्शन ए में दिया है। तो ये कुछ मतलब वापस अच्छे स्टूडेंट की पहचान करने के लिए mcq था जो आपको दिमाग में रखना है कि भाई मतलब कि डायगोनल क्या होते हैं, एक होता है ए प्लस बी अगर एडजेसेंट साइड आपको गिवन है, और दूसरा होता है ए माइनस बी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। The equation of line passing through this and perpendicular to A B where B, देखो बेटा ए है बी है, आपकी लाइन जो है वो ए बी को परपेंडिकुलर है, तो सबसे पहला काम आप ए बी की डायरेक्शन निकाल लो ना, कैसे निकलेगा, बी माइनस ए से ना, तो थर्टीन माइनस माइनस टू तो कितना हो गया फिफ्टीन, माइनस थ्री माइनस टू कितना हो गया माइनस फाइव, थर्टीन माइनस थ्री कितना हो गया टेन। आपकी लाइन इस डायरेक्शन को परपेंडिकुलर होनी चाहिए, तो मतलब कि सिंपल है कि ये आपका आंसर नहीं हो सकता, ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि इनकी डायरेक्शन तो यही दे के रखी है, तो पैरेलल होंगे या तो कोइंसिडेंट होंगे, ठीक है। अपने को तो परपेंडिकुलर पूछा है। अब ये दो ऑप्शन बचे, दोनों में डायरेक्शन सेम दे के रखी है, तो मैं वो डॉट प्रोडक्ट जीरो हो रहा है वो चेक करने का कष्ट करूंगा ही नहीं, क्योंकि दो में से कोई ना कोई एक तो आंसर होना ही है, ठीक है। तो अब पॉइंट या तो आपका पॉइंट ये हो सकता है या तो ये हो सकता है, तो यहाँ पे जनरली बोला है पासिंग थ्रू दिस पॉइंट, तो आपका पॉइंट यही है। तो न्यूमरेटर किससे सजा होना चाहिए था, x plus two y minus two z minus three. वैसे आपको कहाँ पे देख रखा है, x plus two y minus two z minus three. एक बार खाली मन के संशय के लिए डॉट प्रोडक्ट लगा लो, fifteen forty five minus sixty five plus twenty सही है, एग्जैक्टली आपका आंसर आएगा ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the angle between two diagonal of cube, cube के दो डायगोनल के बीच का एंगल कितना होता है। अगर आपने दिल से क्यूब को पहचाना है तो आपको मालूम होना चाहिए sir cos inverse one by three. अगर नहीं पहचाना है तो पहचान करवा देते हैं, पहचान लेना, एकदम दोस्त बना लेना। देखो मान लो कि ये आपका क्यूब है, डन, इसके कोई भी आपको दो डायगोनल खोदने हैं, मान लो कि ये वन ज़ीरो ज़ीरो है तो इसका डायगोनल कौन आएगा, यहाँ पे आएगा, ये कनेक्ट करेगा तो ये क्या होगा आपका ज़ीरो वन वन। एक आप ओरिजिन को ही ले लो तो इसका डाय डायगोनल एंड क्या होगा वन वन वन, ठीक है। तो डायगोनल वन मतलब कि ये मैं गिन रहा हूँ तो क्या आएगा दिस माइनस दिस, तो मतलब कि माइनस वन वन वन, और जो दूसरा डायगोनल है वो मैं ले रहा हूँ इन दोनों को, तो क्या आएगा वन वन वन, तो इन दोनों के बीच क्या अगर एंगल थीटा है तो कोस थीटा क्या आएगा इन दोनों की dot product minus one plus one zero हो गया, plus one upon root three into root three तो थ्री, तो यहीं से थीटा इज इक्वल टू, अब आपको बार बार अभी ऐसा गिनना नहीं है, नो डाउट अगर पहली बार गिन रहे हो, नहीं मालूम है, नहीं थियरी दिल से पढ़े हो तो ये तो तरीका है ही, लेकिन अब से आप मतलब एकदम माइंड में फिट कर लोगे यार, राहुल सर के स्टूडेंट हो, कर लोगे ना। बड़े अगले क्वेश्चन की ओर, next question 44, cos alpha cos beta cos gamma DC है। अगर ये डायरेक्शन कोसाइन है, डायरेक्शन कोसाइन का मतलब ही होता है कि भाई वो यूनिट वेक्टर बन गया, तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma कितना होता है भाई वन। डीसी के ये मतलब दिखा मैंने। अपने को क्या पूछा है, कॉस टू अल्फा, ये जनरली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन है ही नहीं, ठीक है, ये इलेवन का ट्रिगो है, वो भी एकदम आसान लेवल का। कॉस डबल को क्या बोला जाता है, two cos square single minus one, similarly two cos square single minus one, similarly two cos square single minus one. तो यहाँ से कॉस स्क्वायर वाली टर्म में से टू कॉमन, तो ये हो गया आपका cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma minus three, और ये आपके पास वन था ही, तो two into one two minus three, तो आपका आंसर आ गया minus one. Minus one option A में प्लेस करके दिया है, तो राइट आंसर क्या आएगा, ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। ये तो ओल्ड टेक्स्ट बुक का mcq है कि भाई z क्या होगा, तो z सेगमेंट डिनोट करता है, सेगमेंट मतलब क्लोज इंटरवल जीरो से वन के बीच में आना चाहिए और लीनियर कॉम्बिनेशन होना चाहिए, डन है। तो मतलब किसी को अगर लेमड़ा लगेगा तो दूसरे को वन माइनस लेमड़ा लगेगा, जो लाइन का पैरामेट्रिक फॉर्म होता है, सेगमेंट का पैरामेट्रिक फॉर्म होता है, वो कौन सी पिक्चर रिप्रेजेंट कर रहा है। सबसे पहले बिलोंग्स टू आर तो लाइन हो गई, ठीक है, बिलोंग्स टू आर तो लाइन हो गई, आपको तो मालूम है सेगमेंट होता है, तो मतलब ये दोनों में से लीनियर कॉम्बिनेशन होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे आपको एग्जैक्टली लीनियर कॉम्बिनेशन मिला है, तो आपका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन बी। एक को लेमड़ा लगाए तो दूसरे को, मतलब कि पैरामीटर का सम वन होना जरूरी है, डन है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े, which of the following statement is correct. अब तो ये रट गया होगा, कौन सा, पोलो कोएलो को याद करो, कुछ चीजें लाइफ में एक ही बार होती है, अगर कोई चीज लाइफ में एक से ज्यादा बार हुई, यकीन मानना बार बार होगी, समझ रहे हो। तो मतलब कि if a LPP admits two optimal solution, it means it has an infinite number of optimal solution. Done है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। ऑब्जेक्टिव फंक्शन किसे कहा जाता है, सिखाने की जरूरत नहीं है भाई, जिसको ऑप्टिमाइज करने का होता है उसे ही कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, मतलब जाने पहचाने हैं। ये भी मैंने पढ़ाते टाइम बोला था कि भाई डैश की लेटी देती है ना, न्यूमरेटर में होती है, मतलब कि जस्ट लाइक अगर आपको A dash by B dash को इस फॉर्म में लिखना है तो आप इसको one minus A by B dash, denominator को आप कुछ नहीं करोगे, वो बंदा बहुत ताकतवर है, जान देने का उसको। जो कुछ भी डैश वन माइनस की लेती रहती है वो आप ऊपर वाले मतलब कि जो इवेंट होती है उसमें करोगे। तो इस टाइप की फोटो आपको कहाँ पे मिल रही है, देखो आपको क्या पूछा है, सबसे पहले तो ए बाई बी डैश पूछा है, ए बाई बी डैश, तो क्या होना चाहिए, one minus A dash by B dash, dash की लेती देती वन माइनस में ऊपर वाले के साथ होती है, तो one minus A by B dash गलत है, one minus A by B भी गलत है, हाँ ऑप्शन डी दिया है भाई, मैं सोचा यार गलत हो गया क्या। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if A and B are two event such that A define है, बी डिफाइन है, ए इंटरसेक्शन बी डिफाइन है, आपको बेटा पूछा है एक mcq आप ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का मान के ही चलो कि आपको सोल्व करके आना है, डन है। ए बाई बी डैश पूछा, आपको मालूम है नीचे नीचे वाले की प्रोबेबिलिटी आती है, ऊपर दोनों के इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी आती है। फिर द मॉर्गन को याद करो, A dash intersection B dash को ए यूनियन बी का डैश बोला जाता है, सही है। फिर कोलमोगोरोव को याद करो, डैश का मतलब वन माइनस, यहाँ पे भी वन माइनस। अब ए यूनियन बी की फॉर्मूला आपको मालूम है, P of A plus P of B minus P of A intersection B, सारी चीजें हैं आपके पास, जस्ट सब्स्टिट्यूट कर लो। यहाँ लिख रहा हूँ one minus P of A कितना है one by three, minus P of B कितना है one by four, minus minus plus A intersection B कितना है one by five, upon one minus P of B कितना है one by four. Three four five calcium sixty ले लेता हूँ, तो sixty minus twenty minus fifteen plus twelve upon sixty minus fifteen, okay. Sixty में से ट्वेंटी गया फोर्टी, फोर्टी में से फिफ्टीन गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में ट्वेल्व ऐड हुआ तो थर्टी सेवन अपन फोर्टी फाइव, तो thirty seven upon forty five option B में देख रखा है। और इसके साथ दोस्त लास्ट mcq पे अपने पहुंच गए हैं। क्या बोला है, थोड़ा सा पेपर ये है ना लेंदी बनाया था, जानबूझ के बनाया था, जिन लोगों ने दिया है उनको तो मालूम ही है, ठीक है। देखो suppose A and B are two person, दो बंदे की बात हो रही है, the probability that A does the job is four by five, A job करेगा फोर बाई फाइव प्रोबेबिलिटी के साथ, एंड बी जॉब करेगा थ्री बाई फोर प्रोबेबिलिटी के साथ। फर्स्ट पेपर में भी कॉन्ट्राडिक्शन वाला था, सेम टू सेम वही है। Then what is the probability that only one person does job, भाई एक ही बंदा जॉब करना चाहिए, उसका क्या मतलब हुआ, अगर ए जॉब कर रहा है तो बी को नहीं करना है, या तो बी जॉब कर रहा है तो ए को नहीं करना है, डन। तो ए फोर बाई फाइव, तो B dash one by four, B three by four, तो ए डैश वन बाई फाइव, तो दोनों का डिनोमिनेटर तो ट्वेंटी है, न्यूमरेटर में फोर प्लस थ्री, तो बेटा क्या आंसर आएगा seven by twenty, seven by twenty, option D, done है। तो दोस्तों इसके साथ आज का ये सेशन के जिसके अंदर हम लोग one shot full syllabus board related board level के इर्द गिर्द 50 mcq सोल्व किए। आशा रखता हूं कि सारे कंसेप्ट आपको आए होंगे, सारी चीज़ें एक बार रिवाइज हो गई होगी, कुछ चीज़ें आप अगर भूल गए थे तो रिकॉल हो गई होगी, और ज़रूर चाहे भले ना आप मेरे आगे के सारे सेशन अटेंड किए हैं, सारी चीज़ें सीखे हैं, एकदम प्रो लेवल की मेहनत की है, पूरा दिल लगाया है, फिर भी हर सेशन में बेटा प्रॉमिस करूंगा कुछ ना कुछ तो नया आपको सिखा के ही जाऊंगा। तो ऐसे फ्यूचर में अगले सेशन के लिए वेट कीजिएगा, रिवीजन कीजिएगा, भरोसा रखिएगा, हंड्रेड लाना है तो लाना ही है। आज तक भगवान ने मेरी एक सिंगल जो विश होती है वो अधूरी नहीं छोड़ी है, तो इस बार अपने को हंड्रेड का मतलब पूरा समझ रहे हो करना है। आप ही कर सकते हो, आप पे ही है। देख लो यार, मिलते हैं फ्यूचर में। Thank you.